हेलो प्यारे दोस्तों, नमस्कार। कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों, अलग-अलग विभागों में इतने पद खाली पड़े हैं, लेकिन इन पर भर्तियां नहीं हो पा रही है। इसके पीछे की अहम वजह क्या है, क्यों भर्तियां नहीं हो पा रही है? क्या बोर्ड उसको जानबूझ करके डिले कर रहा है, या फिर वो पद जो है वो कभी भरेंगे ही नहीं? तो क्या है पूरा अपडेट? क्या उनके ऊपर कुछ नौकरी के अवसर प्राप्त हो सकते हैं अभ्यर्थियों को? क्या उनके ऊपर कुछ वैकेंसीज आ सकती हैं उन पदों के ऊपर? वो सारा का सारा अपने आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। आज दोस्तों मैं आपको एक डिपार्टमेंट दिखाऊंगा जिसके अंदर काफ़ी सारे पद खाली पड़े हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई भी भर्ती प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं की गई है उसको भरने के लिए। तो वीडियो, जाहिर सी बात है, जैसा मैं आपको हमेशा बताता हूँ, हर बार की तरह ये वीडियो भी आपके लिए इम्पोर्टेंट होने वाली है, क्योंकि दोस्तों देखो, जो आपके करियर, आपकी स्टडी से रिलेटेड वीडियो होती है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट ही होती है। तो इसमें बताने की कोई लोड़ नहीं है कि वीडियो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। हाँ, जो सीरियसली पढ़ रहा है, सीरियसली अपने करियर पे फोकस कर रहा है, वो तो इस वीडियो को इम्पोर्टेंट वे मान करके इसको देखेगा, और जिसको टाइम पास करना है वो दो मिनट बैठेगा, स्किप करेगा, चला जाएगा, ठीक है। तो मैं उन्हीं लोगों के लिए अपडेट लेके आता हूँ जो सीरियसली अपने करियर पे फोकस कर रहे हैं और हर एक चीज़ को अप टू डेट रखना चाहते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बात करें अगर अपने भारतीय डाक विभाग की, भारतीय डाक विभाग आप सभी को पता है, इसके अंदर देखो सत्तर हजार पद खाली है। सोचने की बात है, सत्तर हजार पद खाली है। इनमें से करीब साठ हजार से ज़्यादा पद ग्रुप सी वर्ग के ही है। साठ हजार से ज़्यादा पद कौन से हैं? ग्रुप सी के, और बाकी बी ए इस तरह से मतलब इसके पद खाली पड़े हैं। टोटल सत्तर हजार से अधिक पद इसमें खाली पड़े हैं। विभाग में ग्रुप बी के गेस्टेड और नॉन गेस्टेड और ग्रुप सी के कुल दो लाख उनचालीस हजार सात सौ पंद्रह पद हैं और एक लाख सत्तर हजार पाँच सौ इकहत्तर पदों पर पेशेवर लोग काम कर रहे हैं। वहीं उनहत्तर हजार एक सौ चौवालीस पद खाली अभी यहाँ पे पड़े हैं। अब देखो, आईटीआई एक्टिविस्ट चंद्रशेखर गौड़ की ओर से सूचना के अधिकार के तहत मांगी गई जानकारी में आंकड़े सामने आए हैं। विशेषज्ञों के अनुसार मुताबिक ग्रुप सी में खाली पदों की संख्या चौंकाने वाली है। इन पदों के लिए देश में लाखों योग्य युवा हैं, इसके बावजूद इन पदों का खाली होना आश्चर्यजनक है। बिल्कुल दोस्तों कि ग्रुप सी के ऊपर जो क्वालिफिकेशंस मांगी जाती है ना, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और बैकग्राउंड, वो इस देश के, भारत देश के कई लाख युवाओं के पास है, लेकिन फिर भी कोई इस भर्ती पे गौर नहीं कर रहा है, कोई भी उन युवाओं को पूछने तक तैयार नहीं है। एसएससी एग्जाम एक्सपर्ट कुशाल चौधरी के अनुसार ग्रुप सी में मुख्य तौर पर postal assistant, sorting assistant, PA MA के लिए हर साल करीब तीन हज़ार वैकेंसी निकलती है। वर्ष 2018 में इन पदों के लिए तीन हज़ार सात सौ तीस, दो हज़ार उन्नीस में तीन हज़ार चार सौ चौदह, दो हज़ार बीस में तीन हज़ार एक सौ इक्यासी और दो हज़ार इक्कीस में तीन हज़ार तीन सौ अठहत्तर पदों पर वैकेंसी निकाली गई थी। हालांकि साल 2022 में इन पदों पर काफ़ी बड़ी संख्या में वैकेंसी निकाली गई। यह संख्या उन्नीस हज़ार छः रही। जैसा आपको पता ही है, 2022 के अंदर वैकेंसी आई थी 19,000 पदों पे। डाक विभाग ने जवाब में बताया कि एसएससी ने इन वैकेंसीज के लिए परिणाम जारी कर दिया, आगे की प्रक्रिया जल्द पूरी की जाएगी। यानी कि आगे के जो पद खाली पड़े हैं ना, उनकी प्रक्रिया भी जल्द स्टार्ट की जाएगी, ऐसा एसएससी ने कहा है। ठीक है, तो अब ये देखना है कि वैकेंसी आती है या नहीं आती है। फिलहाल तो ऐसा है कि खाली पद पड़े हैं पर वैकेंसी का कोई जिक्र नहीं है। पाँच वर्ष में खुले पाँच हजार छह सौ उनचालीस पोस्ट ऑफिस, बंद मात्र सैंतीस। आरटीआई में यह भी बताया गया है कि पिछले पाँच साल में 2017-2022 में देश में पाँच हजार छह सौ उनचालीस नए पोस्ट ऑफिस खुले हैं। इस दौरान सबसे ज़्यादा यानी कि तीन हज़ार सात पोस्ट ऑफिस इक्कीस बाईस में खुले और दो हज़ार अठारह उन्नीस में पंद्रह सौ इक्यासी पोस्ट ऑफिस खुले। वहीं इन वर्षों में महज सैंतीस पोस्ट ऑफिस बंद हुए हैं। सबसे अधिक पोस्ट ऑफिस यानी दस पोस्ट ऑफिस दो हज़ार अठारह उन्नीस में बंद हुए थे। बंद तो नहीं है, कर्मचारी नहीं है, काम कैसे चलेगा, काम करने के लिए कर्मचारी नहीं है, स्टाफ नहीं है, तो आखिरकार बंद ही करना पड़ता है। तो अब गवर्नमेंट को थोड़ा सा इसके ऊपर फोकस करना चाहिए कि भाई इतने पद खाली पड़े ना, एक बार अगर वैकेंसी निकालती है गवर्नमेंट तो इसमें से ज़्यादा नहीं तो पचास प्रतिशत पद तो भरेंगे ना कम से कम, और पचास परसेंट युवाओं को रोज़गार मिलेगा। क्योंकि इसमें जो ग्रुप सी वगैरह का जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया है, बहुत से युवाओं का मैच हो जाएगा। यार आज के टाइम में बी ए, बी ए तक तो सभी ने कर ही रखी होगी, चलो बी ए नहीं ट्वेल्थ तो कर रखी होगी, तो कितने लाख युवा है ऐसे हैं जिन्होंने बैचलर डिग्री और ट्वेल्थ कर रखी है, है ना। तो बहुत सारी मैचिंग इस वैकेंसीज में हो सकती है। तो अब अगर गवर्नमेंट इसकी वैकेंसीज निकाले तो काफ़ी हद तक विद्यार्थियों को राहत मिल सकती है और बाकायदा गवर्नमेंट को भी राहत मिल सकती है, क्योंकि जो पद खाली पड़े हैं उनमें व-, जो वैकेंट जो पद पड़े हैं उनके ऊपर लोग आ जाएंगे ज्वाइनिंग करके और युवाओं को रोज़गार मिल जाएगा। आप क्या कहते हो यार, आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना, ठीक है। तो ये थी दोस्तों आज की एक सर्वे रिपोर्ट खाली पड़े पदों की और पेंडिंग भर्तियों की। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गई होगी, और समझ में आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक वीडियो को शेयर कर दो ताकि सभी लोगों तक वीडियो पहुँच जाए। इसके अलावा जो लोग गवर्नमेंट एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, भाई चैनल के ऊपर आप सभी के लिए प्लेलिस्ट है, आप लोग वहां से वीडियोस देख सकते हो। प्लस हमारे साथ जुड़ने के लिए हमारे व्हाट्सअप ग्रुप का लिंक आपको नीचे मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से जुड़ोगे आपको फटाक से क्या होगा कि आप व्हाट्सएप पे मैसेज डालोगे आपको फटाक से उसका रिप्लाई मिल जाया करेगा, ठीक है ना। और जो लोग चैनल पे पहली बार है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लो ताकि हमारे आने वाली ऑफिशियल वीडियोस आप तक फटाक से पहुंचती रहे और आपको सही और सटीक जानकारी सही समय पर मिलती रहे, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, लव you all.